Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Sir आज की जो मीटिंग हुई उसमें किस तरह के जो आगे की रणनीति रही है?
आज की मीटिंग 22 फरवरी को यहाँ पे किसान मजदूर महापंचायत का आयोजन किया जा रहा है, उसको लेके, उसकी तैयारियों को लेके आज की मीटिंग की गई। संयुक्त मोर्चे के कुछ फैसले हुए हैं जिसमें 14 फरवरी को शाम को 7 से 8 बजे पुलवामा में जो शहीद हुए सैनिक और इस आंदोलन के दौरान जो किसान शहीद हो गए हैं 225 से ज़्यादा, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए एक कैंडल मार्च निकाला जाएगा जो गांव स्तर के ऊपर और कस्बों के अंदर और शहर के अंदर। और 16 फरवरी को सर छोटू राम की जयंती है, वो पूरे देश के अंदर मनाई जाएगी, उसकी तैयारी के लिए 18 फरवरी को रेल रोकनी है, रेल रोको अभियान है पूरे देश के अंदर, उसकी तैयारी को लेके चर्चा हुई। 12 बजे से 4 बजे तक जो है रेलवे ट्रैक रोका जाएगा और 22 फरवरी को जो है यहाँ पे किसान मजदूर महापंचायत का आयोजन किया जाएगा, जिसके अंदर संयुक्त मोर्चे के जो प्रमुख किसान नेता है वो यहाँ पे पहुँचेंगे। राकेश टिकैत जी यहाँ पे आएंगे, बलबीर सिंह रजेवाल जी आएंगे, डॉक्टर दर्शन पाल जी आएंगे, कुलवंत जी संधू जी आएंगे, जोगेंद्र सिंह जी उगरा आएंगे, योगेंद्र यादव जी आएंगे और भी उनके साथ काफ़ी जो प्रमुख किसान नेता है वो यहाँ सारे पहुँचेंगे। उनकी तैयारी को लेके आज का यहाँ पे मीटिंग की गई, जिसमें ज़िले भर के सभी गाँव से जो है दो दो साथियों को यहाँ पे बुलाया गया था और उनको जिम्मेवारियाँ दी गई है, जिसमें एक 21 मेंबर की कमेटी का यहाँ पे गठन किया गया है जो यहाँ का पूरा आयोजन देखेगी। 5 मेंबरीय कमेटी बनाई गई है, जो कमेटी है जो बाकी जो धरने कहीं पे लगे हैं, दूसरे कोई और किसान संगठन है उनके साथ वो तालमेल करेंगे, उनको भी इस आंदोलन के अंदर, इस पंचायत के अंदर शामिल करने का है। और इस किसान मजदूर महापंचायत के अंदर महिलाओं की भी हाजिरी जो है वो बहुत बड़ी की जाएगी और गांव स्तर के ऊपर प्रचार कैसे होगा उसको लेके जो है वो चर्चा की गई। और ये जो किसान महा किसान मजदूर महापंचायत होगी, ये अब तक की जितनी हरियाणा की किसान पंचायतें हुई है उनसे सबसे बड़ी किसान मजदूर पंचायत सिरसा की होगी।
सर जो कैंडल मार्च की बात कही वो सिरसा में कहाँ से कहाँ तक?
सिरसा में यहाँ भगत सिंह स्टेडियम से जो ये अंबेडकर चौक तक निकाला जाएगा 7 बजे से 8 बजे तक।
और टिकैत साहब यहाँ आ रहे हैं, उसके लिए कोई जगह का पहले था कि सिरसा में कौन सी जगह आएंगे?
जगह का टिकैत साहब ने खुद कहा है भगत सिंह स्टेडियम आएंगे, अनाउंस किया उन्होंने।
सर स्थान को लेकर टिकैत साहब यहाँ आने वाले थे, उसको लेकर काफ़ी सारे सवाल जवाब हो रहे थे, उसको लेकर क्या कहेंगे?
स्थान तो यही है, पक्का मोर्चे का तय हुआ है, इस पे तो सवाल जवाब तो कोई है ही नहीं, किंतु परंतु कुछ नहीं। संयुक्त मोर्चे ने ये आयोजन किया है और पूरे देश के अंदर किसान महापंचायतें की जा रही है। जो शंभू बॉर्डर के ऊपर हमारी बैठक हुई संयुक्त मोर्चे की, उसके अंदर ये तय किया गया है, जिसमें हरियाणा की, महाराष्ट्र की, राजस्थान की जो किसान पंचायतें हैं उनका सबकी वहाँ पर तारीखें फाइनल की गई है और उसी मीटिंग के अंदर सिरसा की भी तारीख फाइनल की गई थी, जिसमें स्थान तो पक्का मोर्चा जो पंजाब के बाद में कोई देश के अंदर मोर्चा लगा था तो सिरसा का शहीद भगत सिंह स्टेडियम का ही मोर्चा लगा था, जो दुष्यंत चौटाला डिप्टी सीएम है और बिजली मंत्री रणजीत सिंह है, उनके खिलाफ यहाँ पे मोर्चा लगा हुआ है। और इस मोर्चे के ऊपर पहले भी जो है नेशनल लेवल के किसान नेता यहाँ पे आते रहे हैं। तो ये मोर्चा एक जो है वो प्रतीक बना हुआ है और इस मोर्चे से पूरे देश के अंदर इसकी जो है वो चर्चा है। तो इस मोर्चे को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए सभी जो किसान संयुक्त मोर्चे के लीडर हैं वो सारे यहाँ पे पहुँचेंगे।
ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਜੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਬੁਲਾਈ ਗਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਤੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਵੀ ਇੱਕ ਸੰਗਠਨ ਅ, ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਸਾਰੇ ਸੰਗਠਨਾਂ ਦੇ ਤਾਲਮੇਲ ਦੇ ਨਾਲ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਕਿ ਟਿਕੈਤ ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਥੇ ਆਉਣਗੇ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
संयुक्त मोर्चा एक संगठन नहीं है, संयुक्त मोर्चे के अंदर 500 संगठन है। तो ये संयुक्त मोर्चे का फैसला है, किसी संगठन का नहीं है, किसी व्यक्ति का नहीं है। और आप लोग यहाँ पे देख रहे हो आज तक ना तो किसी व्यक्ति के नाम से ये मोर्चा चल रहा है, ना किसी संगठन के नाम से मोर्चा चल रहा है। पक्का मोर्चा चल रहा है शहीद भगत सिंह स्टेडियम के अंदर और जो आयोजन हो रहा है वो संयुक्त मोर्चे से हो रहा है। तो इसको किसी व्यक्ति या किसी संगठन का नहीं कह सकते।